ना इसक्रीम ना कुई करीम बहुत ही मज़ेदार बनती है मेरी बहुत मेहनत के बाद मैंने इसको बनाया पहले कुछ हरसा इसको खराब किया लेकिन अब इतली परफेक्ट बनी इतली मज़ेदार बनी है कि मुँ में गूल गूल जाए तो इसके लिए मैंने पहले तीन चमच शहत के ले लिए और एक काप चीनी इसको मिक्स कर ले और साथ में मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया दो चमच इसमें मैंने पानी शामर किया अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है बहुत ही मज़ेदार बनती है इतनी क्रीमी और यमी कि इस पर मुझे मेरा दिल चाहा कि मैं इसको बनाओ और इसके लिए मैंने दो से तीन दफार पहले कोशिश की लेकिन वो मेंसे पसक नहीं बार लेकिन इस सफ़ा मुझे इतनी अच्छी और बिलकुल वही चीज बनी वही जो में चार यह थी के बने तो उसको मैंने बहुत अच्छी से बनाया अच्छी सिर्फ आपने सफ़ादी ले लेनी है और चीनी को आपने तब तक पकाना है जब तक उसके अंदर वह अच्छी से डिजॉल्व नहीं हो जाती इसम कर चीनी बनाया और पिर आपने 2 अंदकी शिय्की अलाध कर दमेए जर्दी को अग्ले बिलकुल अलाधा कर दएना है और तो अच्छी तरह से बीदी हो जाती है और जो बैटों की नहीं अच्छी तरह से बन जाए तो आपने जो चीनी करमला इसकी है शेहर दें डालके तो उसमें आपने थोड़ा थोड़ा करके उसको जो हमने एग वाइट बीट किया है उसको आपने थोड़ा थोड़ा इसमें मिक्स करना है मिक्स नहीं होती तो आपने जो थोड़ा से थंड़ा हो गया था मेरा करमल तो उसको आपने चोले पर रखने और हलकी आँच पे जैसे दम की आँच होती है उसको आपने इसको रख दिने और साथ-साथ आपने इसको मिक्स करते जाना है फिर यह बहुत ही अच्छी से मिक्स हो तो यह जाए नहीं बता है अगर खाने की डिश में यह जाफा करते हैं तो यह की तक तरे आप इसको बनाएं या बचों के लिए वैसे इसको बनाएं तो यह जो फो थी शैन्दा थी मार्शमिन गों जो है यह जो फें लिकूल वही लूफ है और वही चीज है लेकिन उससे ज् मिक्स कर लें तो इसके बाद आपने बीटर से इसको सब तर बीट जाना है चार से पास के नड़ ताकि यह बहुत अच्छी से फ्लफी हो जाए अब यह देखें कितनी जबर्दस से यह करें बाच्चुक यह बहुत ही शांदार बनी है इसकी लूप भी बहुत अच्छी आई ह और बिल्कुल यह आपको मार्शमेलो का ही जाएका भी टेकी जिन बच्चों को तो मार्शमेलो बहुत पसंद है तो यही दोने वाली है तो इसके आप नड़ सबने हिसाब से भी डालना चाहें मैं इसमें मुंग पर ही डालूंगे तो इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लूंग अलकी आप पे और इसको मैंने थोड़ सी हवा लग जाई स्टेंडर में डाल लें वाले कमाने के पास आप इसको जड़ा ज़रा मलेंगे तो इसके उपर से चिल्पा जो है वो रिमूब हो जाएगा बाकि आप चानल आप से लादा-लादा करके उतार सकें लिकिन मुझे इस तो इस तरह से हमने इसको मिक्स कर लेना है अभी जब हम इसको स्टेबल करेंगे तो यह इसमें बहुत ही अच्छी से स्टेबल हो जाएगी आप इसको दो पार्टिशन में कर लेंगे इस मैंने चोटा एक चोटा सा पॉट ले लिया उसके अंदर मैं यह बटर पेपर लगांगी इसके अंदर से इसीली इसको रिमूफ किया जा सकता है अगर आप शापर उगहरा लगांके करते हैं तो भी ठीक है उसमें से भी वह असानी से रिमूफ हो जाता है अगर आप इस तरह से इसको नहीं भी करते हैं इस तरह नहीं डालते हैं तो आप इसको किसी भी और बर्तन में खुले मूख के बर्तन में आप यह से भी एक ही बर्तन में आप इसको रख सकते हैं आप वैसे भी इसको निकाल सकते हैं कि इतनी जरूरत है आप इसको निकाल ल अब मुझे लाइस का कलर चाहिए था, तो मैंने उसके अंदर हलका सा जरीवी कलर डाला, ताकि मुझे वो पिस्टे का कलर दे, तो उसके लिए मैंने एक और बटन ले लिया, उसके अंदर भी मैंने ये लगा लिया बटर वेपर, और जो मैंने गरीन कलर का मार्शमेलो बनाया becoming yummy coffee with little apples for spring लिए बच्री बच्रीवड़े वड़े सब पसंद करेंगे इसको यα उसनी म्हथे दार होती है कि मूं में भूर जाती है आपको इसको बूपत ही आपको यह पसंद आएगी आप इसको बना के देखन आपको यह बनानी पड़ेगी आपके बच्चों की फर्माश पड़ जाएगी बलकि आप कुछ से भी आपका दिल चाहेगा कि आप इसको बना की इकठा आप इसको काफ़ मिक्तार में रखेंगे कि आप इक पड़ा है तो किसी थाइम पर आप चलो हलका भूका एंजॉय हो जा इसको बढ़ य रखा है तो उसके बाए इसको निएग्दालए जाए मैं ने दला लिए हो इस तरह आप में इसको रखोंगे प्लेट में और इसकी आपको कटिंग करके दिखाऊं कि कि कितना ये चुएबल और सॉफ्ट इतना ही टेस्टी इसकी लुक भी अच्छी है और इसका जाइका भी बहुत ही शांदार बनता है इसके अंदर बारुकार इनी भी आती है उसका ग ये चुएबल और कितना तोल करते हैं और कितना ही उसका खाने में टीस भी इस इतना ही अच्छा और इतना ही जाम है और यह देखें आप इसको बनाएं आप इसको बॉक्त इंजुए करेंगे और वीडियो को लाइक करना नभूला करें और या करेंगी